Very good morning to everybody. आप सभी का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पर। आज हम लोग NATIONALISM IN INDIA, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर है एग्जाम के लिहाज से भी, क्योंकि ये TERM-2 का पार्ट है, STD10 का ये चैप्टर है, हिस्ट्री का ch-2। आज हम लोग इसको कंप्लीट करेंगे, इसको देखेंगे और पूरी तरीके से समझेंगे कि नेशनलिज्म का मतलब होता है राष्ट्रीयवाद, तो हमारे देश में राष्ट्रीयवाद का उदय कैसे हुआ और अल्टीमेटली वो किस रूप को प्राप्त हुआ। चलिए शुरू करते हैं इस चैप्टर को। मेरा नाम है सुब्रतो दास और मेरे चैनल का नाम है subratosirclass। जो भी इस वीडियो को नए देख रहे हैं, अगर इस वीडियो को सबसे पहले पूरा देखिए, उसके बाद अगर आपको लगता है कि ये आपके लिए यूज़फुल है तो इसको सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, लाइक ज़रूर कीजिए और कमेंट ज़रूर दीजिए, इससे हम लोग का हौसला बढ़ता है। चलिए शुरू करते हैं इस चैप्टर को। फर्स्ट पॉइंट है condition after first world war in India. मैंने इस वीडियो को बनाते वक्त इस बात का विशेष ख्याल रखा है कि कम से कम शब्दों में और कम से कम समय में इस वीडियो को पूरे अच्छे तरीके से कंप्लीट कर सकूं कि एक बार सुनने के बाद आप लोगों के दिमाग में ये वीडियो पूरी तरीके से ये चैप्टर छप जाए, ताकि किसी तरह का डाउट खड़ा ही नहीं हो। चलिए शुरू करते हैं। हम लोग को सबसे पहले ये देखना हो कि what was the condition after the first world war in India. भाई 1914 से 18 तक में फर्स्ट वर्ल्ड वार चला। इसमें हम लोग जानते हैं कि पूरा यूरोप में बेसिकली लड़ाई तो यूरोप में हुआ, तो उस समय हम लोग इंडिया तो बोल नहीं सकते, उस समय ब्रिटिश इंडिया था एंड ब्रिटिशर्स यहाँ से बहुत सारे सैनिकों को लेकर गए थे, जिनको जो इंडियन सोल्जर्स थे, लगभग 10 लाख इंडियन सोल्जर्स लेकर गए थे। और उनमें से जानते ही हैं लड़ाई हुआ होगा तो शहीद हुए ही होंगे, उनमें से लगभग 3 लाख के आसपास सोल्जर्स युद्ध में शहीद हो गए थे। और देखिए विश्व युद्ध में जितने भी कंट्रीज ने पार्टिसिपेट किया, जितने भी कंट्रीज ने पार्टिसिपेट किया, चाहे जीतने वाला हो चाहे हारने वाला हो, नुकसान दोनों ही कंट्री को बेहिसाब हुआ। सभी कंट्रीज को नुकसान बेहिसाब हुआ। मैं सॉरी दो बोला, सभी कंट्रीज को जीतने वालों को भी नुकसान हुआ, हारने वालों को भी नुकसान हुआ। और नुकसान तो इतना ज़्यादा हुआ कि मतलब पूरे जितने भी पार्टिसिपेंट कंट्रीज थे उनकी पूरी की पूरी पूरी इकोनॉमी डूब गई। उस उनके देश में भुखमरी का माने नौबत आ गया, लोगों का रोजगार चला गया, नौकरियां चले गई, काम धंधा चले गए, देश बहुत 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 ही बुरे हालत से गुजरने लगा। जाहिर सी बात है इंडिया तो था नहीं, उसमें ब्रिटिश इंडिया था, क्यों-, क्योंकि हम लोग उस वक्त ब्रिटिश के कॉलोनी थे, तो हमारे देश में भी उसका बहुत बड़ा असर हुआ और ब्रिटिशर्स अपने नुकसान की भरपाई अपने सभी कॉलोनीज में से ही करने की कोशिश कर रहे थे, जिसके चलते ऐसा सिचुएशन क्रिएट हुआ कि जिसने भारत में नेशनलिज्म की भावना को जन्म दिया। यही है मुख्य इस चैप्टर का मेन जो सार है बोलेंगे वो यही है। चलिए शुरुआत करते हैं इस चैप्टर को। Condition after the First World War in India. About 3 lakh Indian soldiers died in First World War. देखिए ये जो नंबर है ये अलग-अलग जगह अलग-अलग है, क्योंकि किसी ने आज तक इस नंबर को क्लियरेंस किया ही नहीं है। हो सकता है 3 लाख से ज़्यादा हो, हो सकता है 3 लाख से कम भी हो, लेकिन जहाँ तक मेरे जो डॉक्यूमेंट्स हैं, मैंने जो डॉक्यूमेंट्स कलेक्ट किए हैं इंफॉर्मेशन, उनमें से अबाउट तीन, थ्री लाख के आसपास है। ये ज़्यादा भी हो सकता है क्योंकि ब्रिटिशर्स कभी नहीं बताएंगे कि एग्जैक्ट कितने लोग शहीद हुए। Britishers were in the winning side but suffered heavy loss which was to be fulfilled. सीधी सी बात है, नुकसान हुआ है, भरना है। After First World War country was facing heavy shortage of food material and high rise in price. ये क्वेश्चन, ये बहुत बार इससे क्वेश्चन बनता है कि भाई आफ्टर फर्स्ट वर्ल्ड वार हमारे देश का हालत क्या था। तो मैं बता दूं हमारे देश में भाई शॉर्टेज ऑफ फूड क्यों हुआ। तो हमारे देश से जितने फूड मटेरियल्स थे, ज़्यादा से ज़्यादा फूड मटेरियल्स ब्रिटिशर्स लोग उस वक्त अपने वार में सोल्जर्स को सप्लाई कर रहे थे। समझिए, ज़्यादा से ज़्यादा, अ, फूड मटेरियल वो सोल्जर्स को सप्लाई कर रहे थे, जिसके चलते हमारे देश का फूड मटेरियल स्टॉक कम हो गया। और दूसरी बात है, और जब स्टॉक कम होता है तो जाहिर सी बात है दाम बढ़ता है। तो दोनों ही कंडीशन हमारे देश के सोसाइटी के लिए बहुत ही खराब था। And high rising price of all commodities disturb the social and economical condition. हमारे देश का ऑलरेडी बेड़ा गर्क हो चुका था, उन्होंने तो कर ही दिया था, ये वर्ल्ड वार ने तो लगभग और ज़्यादा कर दिया। This disturbance triggered the feeling of nationalism. यही जो डिस्टर्बेंस क्रिएट किया गया ब्रिटिशर्स के द्वारा, उसने नेशनलिज्म की भावना को जन्म दिया। अब तक ब्रिटिशर्स हम पर राज कर रहे थे, हमारे कंट्री का एक बड़ा पॉपुलेशन इस चीज़ को पहले से मान चुका था कि भाई ठीक है, वही हमारे ऊपर कितने सारे लोग आए, राज किए, कभी मुस्लिम रूलर्स आए, कभी तुगलक आए, कभी खलजी आए, कभी लोदी आए, कभी उसके बाद में मुगल्स आए, तो चलो ब्रिटिश आए तो क्या फ़र्क पड़ता है। तो किसी के अंदर ये भावना था ही नहीं कि भाई ये हमारा देश है तो हम लोगों का गवर्नमेंट होना चाहिए। लोग एक्सेप्ट करके रख दिए थे। लेकिन जब ब्रिटिशर्स लोग आए, जब ब्रिटिशर्स लोगों ने हमारे देश के रिसोर्स को एब्जॉर्ब करना शुरू किया और अपने कंट्री के फ़ायदे के लिए लगाना शुरू किया और हमारे कंट्री का ही चीज़ हम ही से लेकर हम ही को महंगे दामों में बेचना शुरू किया, मतलब हमारा डबल एक्सप्लॉयटेशन होना शुरू हुआ। तब जाकर शायद हम लोगों की नींद खुली और जब ये इतना भयंकर एक्सप्लॉयटेशन का हद पार हो गया तब हम लोग जागरूक हुए, तब सोचने लगे कि भाई ये तो सही में गलत हो रहा है। और उस गलती ने हमारे देश के नेशनलिज्म की भावना को बढ़ावा दिया, which was forged by the Congress under Mahatma Gandhi. उस वक्त ऐसा नहीं कि हमारे देश में गतिविधि नहीं हो रही थी, गतिविधि हो रही थी, लेकिन कोशिश कर रहे थे, मगर वो कोशिश बहुत छोटे पैमाने पर थी। जो ब्रिटिश इतने पावरफुल हो चुके थे कि उनको हिलाना मुश्किल था, लेकिन एक सही नेशनल लीडर की जो ज़रूरत थी वो ज़रूरत को पूरा किया श्री महात्मा गांधी जी ने। अभी तो वो स्वर्गवासी हो गए, मगर उनके जो कर्म हैं वो हमेशा के लिए जब तक भारत का नाम रहेगा तब तक वो अमर रहेंगे, क्योंकि देश को आज़ादी दिलाने में उनका एक बहुत बड़ा योगदान है। सिर्फ उनका योगदान नहीं है, लाखों लोग हैं, मगर उनका एक बहुत बड़ा योगदान है जिसको भुलाया नहीं जा सकता और ना ही शब्दों में उसको एक्सप्लेन किया जा सकता है। उन्होंने खासकर लोगों के अंदर इस भावना को जन्म दिया कि हाँ, this is our country and we should have the right to rule over it. No other country is having any right to rule over us. ये भावना उन्हीं ने लोगों के दिल में जगाया, सोचने पर मजबूर किया और आंदोलन को मजबूत रूप दिया। अब देखिए ब्रिटिशर्स लोग किस किस रूप में अब नुकसान की भरपाई कर रहे थे। Income tax was introduced and the prices of custom duties were doubled between 1913 to 18, which led to a very difficult life for the common people. जाहिर सी बात है, इंपोर्ट ड्यूटी बढ़ गया। ब्रिटिशर्स यहाँ से सभी चीज़ों के रॉ मटेरियल लेकर जाते थे, जैसे यहाँ से रुई लेकर गए, कपड़ा अपने इंडस्ट्री में बना के वापस लेकर आए। यहाँ के पानी से ही नमक बनता था और जस्ट उसको लेबल लगा के जब लेकर आते थे ड्यूटी बढ़ा दिया, तो जो नमक लोगों को फ्री में मतलब कम दाम में मिलता था उसका डबल तीन गुना दाम होने लगा। हर चीज़ का, चाय, कॉफ़ी, नमक, जो भी चीज़ हम लोग डेली यूज़ करते हैं उन सभी चीज़ों का दाम बहुत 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 ज़्यादा बढ़ गया। इसने सिचुएशन को बहुत ज़्यादा ख़राब कर दिया, लोगों की स्थिति बहुत बुरी होती चली गई। एंड इन 1918 से 19 तक crop failed in India resulting in shortage of food accompanied by an influenza epidemic. इस समय भी शॉर्टेज ऑफ फूड तो पहले से था ही, साथ ही साथ क्रॉप फेलियर हो गया, क्योंकि हम लोग के देश का क्रॉप पूरी तरीके से बारिश पर निर्भर करता है। तो बारिश अगर नहीं होगी या फिर बहुत सारे कंडीशन है जिसके चलते क्रॉप फेलियर हो सकता है। तो क्रॉप फेलियर हुआ 18-19 के समय में और अल्टीमेटली फूड का शॉर्टेज और ज़्यादा बढ़ गया और उसी वक्त इन्फ्लुएंजा नाम की बीमारी भी आ गई जो बहुत बड़ा एपिडेमिक का रूप ले ली, महामारी का रूप ले ली। तो ये सारे जो सिचुएशंस थे इसने भारत के सोशल कंडीशन को, इकोनॉमिक कंडीशन को और पॉलिटिकल कंडीशन को इतना बुरा बना दिया कि लोग अब रियली में सोचने लगे, गांधी जी अब रियली में सोचने लगे।
इस वक्त तक गांधी जी का एंट्री नहीं हुआ था, अब एंट्री होगा। अब तक तो लोग सोच रहे थे कि भाई कोई तो हो जिसके थ्रू हम लोग आगे बढ़े, कैसे आगे बढ़ेंगे, ये पूरा देश सोच ही रहा था, क्योंकि कांग्रेस उतना पावरफुल था ही नहीं जो लोगों को इंस्पायर करके आज़ादी के लड़ाई में, आज़ादी का लड़ाई को मतलब ये वर्ड को ही लोगों के सामने रिप्रेजेंट कर पाए। बस वो एक पार्टी थी, काम कर रही थी, मगर वैसा कोई संतोषजनक या एफिशिएंट वर्क नहीं कर रही थी। चलिए अब देखते हैं एंट्री ऑफ गांधी जी। तो गांधी जी ने अपने सत्याग्रह नाम का जो वेपन था उसका इस्तेमाल करके साउथ अफ्रीका में भी बहुत सारे सक्सेस को हासिल किया था, जिससे उनका आत्मविश्वास बहुत ज़्यादा बढ़ा हुआ था। 1915 में जब गांधी जी रिटर्न आए इंडिया में साउथ अफ्रीका से, and he visited whole country, उन्होंने पूरे देश को विजिट किया, देखा अल्टीमेटली शुरुआत कहाँ से करना है। उसी विजिट के दौरान उन्होंने सत्याग्रह के जो कॉन्सेप्ट है उसको लॉन्च किया, और जिसमें सच्चाई की शक्ति, that means power of truth को पूरे भारत में दिखाया। चलिए इन 1917 उन्होंने पहला जो काम किया, he travelled Champaran in Bihar for indigo farmers. जो नील की खेती करने वाले किसान होते थे उनके पास गए, who were facing famine situation with revenue hikes. देखिए प्रॉब्लम हर जगह वही है, यहाँ भी भुखमरी की हालत थी, फेमाइन मतलब अकाल, भुखमरी। अकाल के हालत में साथ ही साथ एक तो अकाल पड़ा हुआ है, ऊपर से ब्रिटिशर्स लोग रेवेन्यू को बढ़ा रहे हैं कलेक्शन के लिए, लोगों को ज़बरदस्ती पीट रहे हैं ताकि तुम रेवेन्यू दो, कोई इलाज नहीं। तो ये बुरे हालत में गांधी जी वहाँ पर गए, उन्होंने सत्याग्रह किया, लोगों के साथ आंदोलन किया और ultimately Gandhi ji manage to win concession from the authority. ये छोटी सी जीत थी मगर बहुत बड़ी बात थी कि भाई ब्रिटिश गवर्नमेंट अपने पॉलिसीज़ को फर्स्ट टाइम चेंज किया और अल्टीमेटली वो कंसेशन के लिए मान गए। और उन्होंने ये माने इस बात पर एग्री हुए कि जब तक ये कंडीशन सुधर नहीं जाता तब तक रेवेन्यू नहीं लिया जाएगा, और जब तक ये सुधरेगा तब फिर रेवेन्यू कलेक्ट किया जाएगा। तो एटलीस्ट उस समय के लिए जो लोगों का प्रॉब्लम था वो तो सॉल्व हुआ। जीत छोटी सी थी मगर थी, और इस जीत ने एक बहुत बड़ी नींव रखी भविष्य के लिए। आगे बढ़ते हैं, same year he organise satyagraha to support the peasants of Kheda district in Gujarat. हाँ, यहाँ भी जो खेतीहर मजदूर थे, किसान थे खेड़ा डिस्ट्रिक्ट गुजरात के, उनके साथ क्या था, वहाँ पर फ्लड सिचुएशन था और साथ ही साथ रेवेन्यू हाइक दोनों था। जैसे यहाँ पर फेमाइन सिचुएशन था, यहाँ पर फ्लड सिचुएशन था। इस बुरे हालत में भी अथॉरिटी, ब्रिटिश अथॉरिटी टैक्स का, रेवेन्यू का डिमांड बहुत ज़्यादा कर रही थी। यहाँ पर भी गांधी जी ने लोगों के साथ मिलके सत्याग्रह किया और अल्टीमेटली अथॉरिटी को मानना पड़ा और अथॉरिटी कंसेशन या सत्याग्रह उस समय का जो रेवेन्यू डिमांड था वो बंद किया कुछ समय के लिए, कि ये माना गया कि जब तक ये कंडीशन सुधर नहीं जाता तब तक के लिए रेवेन्यू को अभी रोका जा रहा है। तो ये दूसरी जीत थी गांधी जी के आंदोलन की। नेक्स्ट है 1918 Mahatma Gandhi went to Ahmedabad to organize a satyagraha movement for the cotton mill workers facing low wages and lack of facilities. इसके बाद गांधी जी अहमदाबाद गए। अहमदाबाद जाकर उन्होंने सत्याग्रह किया मिल वर्कर्स के लिए। ये मिल वर्कर्स के साथ बहुत ज़्यादा जाति हो रहा था, प्रॉब्लम हो रहा था। प्रॉब्लम तो सभी फैक्ट्री मजदूरों के साथ हो रहा था, लेकिन आवाज़ लोगों ने नहीं उठाया, सही तरीके से नहीं उठाया। अल्टीमेटली इन लोगों ने गांधी जी को आमंत्रण दिया। जैसे चंपारण में आमंत्रण दिया गया तो गांधी जी गए, खेड़ा में गए, तो वैसे ही अहमदाबाद के मिल वर्कर्स के लिए गए और उन्होंने वहाँ पर सत्याग्रह किया और अल्टीमेटली मिल वर्कर्स को, मिल ओनर को मानना पड़ा। जो भी है इन लोगों का जो सैलरी हाइक है वो बढ़ गया, लगभग 20% सैलरी हाइक बढ़ाया गया और उनको जो जो फैसिलिटीज़ चाहिए थी, जो भी उनका डिमांड था, वो डिमांड पर अल्टीमेटली वो एग्री हो गए। तो ये भी एक बहुत बड़ा मतलब उपलब्धि था और ये तीन उपलब्धि ने गांधी जी को रातों रात नेशनल हीरो बना दिया, एक राष्ट्रीय हीरो बना दिया। गांधी जी को सिर्फ नेशनल हीरो नहीं बनाया, गांधी जी को एज अ होप की तरह देखने लगे। वो एक आशा बन गए लोगों के लिए कि नहीं, यही आदमी हम लोगों को कष्टों से मुक्ति दिलाएगा। आई होप ये टॉपिक आपको क्लियर हो गया होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं रॉलेट एक्ट की ओर। जागरूकता इसी ने पैदा की। चलिए मैं बता दूं जरा, रॉलेट एक्ट 1919 में ब्रिटिशर्स ने लागू किया था। क्यों लागू किया था मैं आपको असलियत बता रहा हूं। ये चीज़ आपको किसी भी बुक में बिल्कुल नहीं मिलेगा, क्योंकि अल्टीमेटली हिस्ट्री छापने वालों ने हिस्ट्री के असली चीज़ को हमेशा छुपा कर रखा ताकि उससे उनकी बदनामी ना हो। मगर जो सच है वो ज़रूर बताऊंगा। इसके पीछे क्या कारण था, जिस वक्त ये रॉलेट एक्ट लगा, लागू किया गया था उस वक्त ना भारत में बहुत जगह बहुत भयंकर रूप से गतिविधि पकड़ रहा था, लोग आंदोलन ही नहीं कर रहे थे, साथ ही साथ ब्रिटिश को मारने का, ब्रिटिश को लूटने का, भगाने का अलग-अलग तरीके से प्लान कर रहे थे। हमारे क्रांतिकारी लोग भी बहुत ज़्यादा उस समय एक्टिव थे। तो ब्रिटिशर्स लोगों के लिए जो लोग आंदोलन करते हैं उनको, जो मतलब जो सत्याग्रह और आंदोलन करते हैं उनको कंट्रोल करना कोई बहुत बड़ी बात नहीं थी, क्योंकि ये लोग तो शांति से आंदोलन कर रहे हैं। इनके पास जाओ, इनको जम के लाठियां बरसाओ, पकड़ के जेल में ठूस दो, कोई प्रॉब्लम नहीं। लेकिन जो लोग हथियार उठा के आंदोलन करते थे उनके साथ क्या करेंगे भाई, वो तो सर पे कफन बांध के निकले हैं, मरो या मार दो, उनके लिए बड़ा प्रॉब्लम। ये आपको हिस्ट्री में कहीं लिखा हुआ नहीं मिलेगा कि अल्टीमेटली असली रीजन क्या था। मैं आपको बता रहा हूं असली रीजन यही था कि अल्टीमेटली ब्रिटिशर्स ने एक कानून पास किया कि भाई एक ऐसा कानून पास हो गया है कि बिना किसी अरेस्ट वारंट का, बिना किसी कोर्ट के इन्वॉल्वमेंट का, किसी की ज़रूरत नहीं, डायरेक्ट जिस पर शक हो उसको पकड़ो, जेल में ठूसो या फिर कहीं ले जाकर उसको मार दो, उसका फुल एंड फाइनल कर दो। तो ये था रॉलेट एक्ट।
तो इस एक्ट के तहत बहुत सारे लोगों को पकड़ा गया, बहुत सारे लोगों को रातों रात हत्या हो गया। ये बेसिकली जालियांवाला बाग के बाद से लोगों के अंदर इतना ज़्यादा आक्रोश था कि लोग सीधा जो ब्रिटिशर्स का लाठी डंडा खाना चाह रहे थे वो लाठी डंडा खा के अपना विरोध प्रदर्शन कर रहे थे, और जो ब्रिटिशर्स के गोली का जवाब गोली से देना चाह रहे थे वो गोली मार के जवाब दे रहे थे। अल्टीमेटली लाठी मारना तो ब्रिटिश के लिए बहुत आसान, लेकिन जो गोली मार रहे हैं उन पे कंट्रोल कैसे करें, उनके लिए ये लॉ लाया गया था। और अल्टीमेटली बस पकड़ो और मार दो, यही उनका सिस्टम था। तो इसके तहत ब्रिटिशर्स ने रॉलेट एक्ट को पास किया बहुत ही हड़बड़ी में, जबकि मेजॉरिटी बिल्कुल नहीं था, फिर भी पास हो गया। तो इससे पता चलता है कि भाई जो लेजिस्लेटिव काउंसिल ब्रिटिशर्स ने हमारे देश में लाया था ये सिर्फ उनका अपना था। जितने भी इंडियंस को बैठा के रखे थे वो सिर्फ एज ए कठपुतली के अलावा उनकी औकात कुछ नहीं थी, फिर भी वो लोग ज़बरदस्ती सत्ता के लालच में बैठे हुए थे। अल्टीमेटली इस एक्ट के पास होने के बाद गांधी जी को जब पता चला, उन्होंने कहा कि हम लोग इस एक्ट का, इस अन्यायपूर्ण और अन, जो गैर कानूनी लॉ पास हुआ है, हम लोग इसका विरोध करेंगे। तो गांधी जी का तो वही है, नॉन वायलेंट सिविल डिसोबीडियंस करेंगे हम लोग। सिक्स अप्रैल 1919 को पूरे भारत के लोगों ने हड़ताल रखा और फास्ट किया, उपवास रखा, भूख हड़ताल किया। Local leaders were picked up from Amritsar and Mahatma Gandhi was barred from entering Delhi, क्योंकि आंदोलन बहुत ज़बरदस्त रूप ले रहा था। अल्टीमेटली गांधी जी आंदोलन कर रहे हैं तो लोग गांधी जी के नाम पर ही जान देने के लिए तैयार हो रहे थे, तो इसलिए ये आंदोलन भयंकर रूप ले रहा था। तो उनको दिल्ली घुसने से मना कर दिया गया और उनको नज़रबंद करके एक जगह पर अरेस्ट करके रख दिया गया। तो ये था रॉलेट एक्ट। अल्टीमेटली ये जालियांवाला बाग के आसपास का समय है, तो जालियांवाला बाग इसके बाद ही होता है। रॉलेट एक्ट पास करने के बाद ही जालियांवाला बाग का कांड होता है, जिसमें क्या होता है बता दूं, एक बहुत बड़ा भीड़ था जो इकट्ठा हुआ था जालियांवाला बाग में। ऑफ कोर्स ये पंजाब में अमृतसर में है। बेसिकली लोग, पंजाबी लोग उस वक्त बैसाखी का समय था, तो कुछ लोग बैसाखी मनाने आए थे, तो कुछ लोग मीटिंग भी करने आए थे, इसमें कोई शक नहीं, क्योंकि देश में माहौल ही वही चल रहा था। तो कुछ लोग प्रोटेस्ट करने भी आए थे और कुछ लोग बैसाखी का मेला का आनंद लेने भी आए थे। लेकिन एक दुष्ट था जनरल डायर, इसने क्या किया, he blocked all the exit point. उस बाग में घुसने के जितने भी निकलने और घुसने का रास्ता है ना, सारे रास्तों पर टैंक खड़े कर दिए और ओपन फायर कर दिया पूरी भीड़ पर, जहां पर हजारों लोग मारे गए। ये तो हमारे किताब में सौ डेढ़ सौ दिया हुआ, जबकि मारे गए थे हजारों में, जो सच है, जो कभी छापने नहीं दिया गया, जो दुनिया के सामने दिखाने नहीं दिया गया।
The British government responded with brutal humiliation and terrorise the people. ये जो दहशत बनाया गया, ये जो ब्रूटली ट्रीटमेंट, मतलब निर-, नृशंस तरीके से कंट्रोल करने की कोशिश की गई, ये लोगों के गुस्से को और ज़्यादा बढ़ाया। और ultimately satyagrahis were forced to rub their nose. ये आपके बुक में नहीं लिखा हुआ है, ना कभी लिखा हुआ रहेगा। जो सत्याग्रह कर रहे थे, जो ब्रिटिश गवर्नमेंट के अगेंस्ट में खड़े थे, उनके नाक को रगड़ा गया जमीन पर सामने, और क्रॉल ऑन द स्ट्रीट उनसे मतलब क्या कहते हैं, जमीन पर रेंग, रेंगाया गया उनसे, वो जमीन पर रेंगे और सलाम मतलब ब्रिटिश सरकार को प्रणाम करो, ब्रिटिश सरकार के आगे सर झुकाओ, ये जबरदस्ती उनसे करवाया गया। चलिए अब आगे बढ़ते एक नया दौर आया, उसको कहते हैं खिलाफत मूवमेंट। तो खिलाफत मूवमेंट क्या था, ये खिलाफत क्या था मैं जरा सा बता दूं। Rowlatt Satyagraha had been a widespread movement still limited mostly to the cities and town. ये अभी तक बड़े-बड़े शहर और टाउन तक ही रिलेटेड था, गांव वगैरह में इसका असर बहुत कम था, ना के बराबर था। लोग अभी भी जमींदार के, अ, जुल्म को सह रहे थे, बर्दाश्त कर रहे थे और भुखमरी और बदहाली वाला जीवन कंटिन्यूसली जी ही रहे थे। Mahatma Gandhi now felt that need to launch a more broad based movement in India. Mahatma Gandhi ji को समझ में आ गया कि भाई सिर्फ शहर और गांव के लोगों से आंदोलन नहीं होगा, ना देश में आज़ादी आएगी, क्योंकि भारत तो गांव का देश है, यहाँ के लोग ज़्यादातर गांव से जुड़े हुए, तो ऐसा आंदोलन करना होगा जो गांव-गांव के घर घर तक फैले और लोग गांव से आकर जुड़े, क्योंकि शहरों की संख्या कम है, गांव की संख्या ज़्यादा है। तो इस काम को करने के लिए गांधी जी ने कुछ सोच ही रहे थे, तो अल्टीमेटली उन्होंने नॉन कॉपरेशन मूवमेंट या असहयोग आंदोलन को लॉन्च तो किया, लेकिन इस बीच में क्या होता है, no such movement could be organised without bringing the Hindus and Muslims close together. Gandhi ji को इस बात का आभास पूरी तरीके से था कि अगर भीड़ को मास का नाम देना होगा, मतलब भयंकर वाला भीड़ का नाम देना होगा, तो भारत के पॉपुलेशन का एक बहुत बड़ा पार्ट है, वो है मुस्लिम कम्युनिटी, उसको भी लेकर चलना होगा। ऐसा थोड़ी नहीं कि ब्रिटिशर्स सिर्फ हमें ही प्रॉब्लम कर रहे हैं, इस ग्रुप को भी तो कहीं ना कहीं प्रॉब्लम हो रहा होगा। आखिरकार फूड सप्लाई जो इन शॉर्टेज हो रहा होगा वो, वो भी झेल रहे होंगे, जो महंगाई हो रही है वो भी झेल रहे होंगे। अल्टीमेटली उनको जब तक साथ में नहीं लाएंगे तब तक यूनिटी, एकता दिखेगा नहीं, तब तक भीड़ मास का रूप नहीं लेगी। तो अल्टीमेटली गांधी जी ने ये जब गांधी जी सोच रहे थे तो गांधी जी को मौका मिला कि फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के दौरान जब ऑटोमन तुर्की एम्पायर हार गया ब्रिटिश के आगे, तो उसमें ब्रिटिश ने डिसाइड किया कि to destroy the Ottoman Empire spiritual head Khalifa. खलीफा एक पद है जो मुस्लिम ग्रुप का एक लीडर होता है, वो लोग उसको मानते हैं, उसको पूजते हैं, उसका बहुत रेस्पेक्ट करते हैं। तो ब्रिटिशर्स ने डिसाइड किया कि खलीफा पोस्ट को ही बर्बाद कर देते, उसके पावर को बर्बाद कर देते, उसका सारा इन्फ्लुएंस को नष्ट कर देंगे। तो इससे क्या होगा, चूंकि ये तो रिलीजियस मैटर है और जिसको हम पूजते हैं, जिसके प्रति हमारी श्रद्धा होती है, अगर आप उसको नष्ट करोगे तो जाहिर सी बात है आपके प्रति मेरे मन में घृणा बनेगी। तो ये जो ब्रिटिशर्स का काम था, इन्होंने सिर्फ भारत के नहीं पूरी दुनिया के मुस्लिम ग्रुप को असर किया और पूरी दुनिया में मुस्लिम ग्रुप जो थे उन लोगों ने ब्रिटिशर्स के अगेंस्ट में आंदोलन करना शुरू किया। जो भारत में जो आंदोलन हुआ उसी का नाम था खिलाफत मूवमेंट। और the Muslim of all over the world and India decided to force Britain to change their Turkish policy. सारे लोग यही डिमांड कर रहे थे कि ब्रिटिशर्स अपने पॉलिसी को चेंज कीजिए और जो हमारे धार्मिक गुरु है उसके साथ छेड़खानी ना ही कीजिए। तो एक खलीफा committee was formed under Maulana Azad, Ajmal Khan and Hasrat Mohani. इन तीनों ने एक कमेटी बनाया जिसके तहत मोहम्मद अली और Shaukat Ali joined with Gandhi ji united a huge mass action on this issue. तो यही था खिलाफत मूवमेंट। मोहम्मद अली और शौकत अली भी हीरो बन गए और उन्होंने मुस्लिम ग्रुप को रिप्रेजेंट करते हुए बहुत बड़ा एक मास के रूप में लाया, क्योंकि उसमें नॉन कॉपरेशन मूवमेंट गांधी जी ने शुरू किया था, तो बैनर में नॉन कॉपरेशन और खिलाफत आंदोलन करके ऐसे बैनर छपता था। और जो भीड़ पहले छोटी सी थी वो भीड़ बहुत बड़ी हो गई। अल्टीमेटली ये क्या होता है ना, जब भारत की बात आप कर रहे हो तो भारत भारत के लोगों से बना है, भारत हिंदू और मुस्लिम से नहीं बना है, भारत भारत के लोगों से बना है। तो गांधी जी का जो मुख्य वजह था, गांधी जी का यही मेन एम था कि भाई भारत को आज़ादी दिलाने के लिए भारत के लोगों को सामने आना होगा, तो उनको जोड़ने के लिए उनको बताना होगा कि उनके साथ हो क्या रहा है। तो गांधी जी ने यही कोशिश की थी और अल्टीमेटली उनकी कोशिश रंग लाई, भीड़ बहुत बड़ा रूप लिया और ब्रिटिश सरकार के अगेंस्ट में ये लोग खड़े हुए भी। चलिए, लेकिन ये ज़्यादा दिन तक चल नहीं पाया, 1922 तक ही चल पाया, क्योंकि 20 में नॉन कॉपरेशन खिलाफत मूवमेंट स्टार्ट हुआ और 22 में जाकर बंद हो गया। तो अब वो रीज़न था भाई क्यों बंद हुआ, बहुत बार एक क्वेश्चन पूछा जाता है, what were the reason behind the withdrawal of non cooperation movement, ये बता देते हैं। चलिए इसके ऊपर स्टडी करते हैं। The Chauri Chaura incident took place On 5th February 1922 in Gorakhpur, UP, when a large group of protesters participating in the non-cooperation movement in return attack and set fire to a police station, killing all of the 22 policemen. तो एक ग्रुप था गोरखपुर में, ये लोग प्रोटेस्ट कर रहे थे non cooperation movement, non cooperation Khilafat movement को लेकर, लेकिन अल्टीमेटली वहाँ पर पुलिस का एक ग्रुप रहता है थाने में, ये लोग बहुत बुरी तरीके से पब्लिक को पीटते हैं वहीं पर। तो जाहिर सी बात है सारे लोग तो बर्दाश्त कर सकते हैं, कुछ नहीं कर सकते, तो उसमें जो ग्रुप था वो बर्दाश्त नहीं कर पाया और अल्टीमेटली वो भी वायलेंट हो गया और पूरे पूरे के पूरे पुलिस स्टेशन को उसमें ठूस के सबको आग लगा दिया, जिसमें 22 लोग मर गए। गांधी जी को इस घटना से बहुत दुख हुआ। उनका कहना था कि मैंने कभी भी किसी को हिंसक होने के लिए नहीं कहा था और ultimately Mahatma Gandhi decided to withdrawal the movement in 1922। और यही कारण था गांधी जी विड्रॉ कर देते हैं and the movement was turning violent in many places. फिर गांधी जी को पता चलता है कि भाई बहुत जगह पर ये हिंसक रूप ले रहा है, भीड़ तो है, भीड़ ज़्यादा बढ़ने के बाद हिंसक रूप ले रहा है, इसलिए उन्होंने, उनको लगा कि अल्टीमेटली भाई, अ, सत्याग्रही को भाई ट्रेनिंग की ज़्यादा ज़रूरत है, इसलिए उन्होंने इस नॉन कॉपरेशन खिलाफत मूवमेंट को बंद करवा दिया। I hope आप लोग को ये क्लियर हो गया होगा। अब आप लोग एकदम फटाफट लिख सकते हैं इसका आंसर कि भाई नॉन कॉपरेशन मूवमेंट को क्यों बंद किया गया। चलिए, अगर किसी को भी किसी और तरह का डाउट हो इस टॉपिक से रिलेटेड तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बोलना। चलिए आगे बढ़ते हैं, next topic civil disobedience movement. Gandhi ji एक ऐसे दूरदर्शी व्यक्ति थे, एक अगर कुछ खत्म होता है, बंद होता है, तो वो दूसरे की तैयारी कर चुके होते हैं, क्योंकि वो बहुत ही समझदार और दूरदर्शी व्यक्ति थे। चलिए, towards civil disobedience. Civil disobedience का मतलब होता है हिंदी में सविनय अवज्ञा आंदोलन। ओबीडियंस मतलब आज्ञाकारी, डिसोबीडियंस मतलब अनाज्ञाकारी। तो हम लोग ब्रिटिशर्स के आज्ञा के हिसाब से नहीं चलेंगे। थोड़ा सा फर्क है। मैंने आप लोग को एक वीडियो दिया जो आपके एग्जाम का क्वेश्चन बहुत बार पूछा गया है कि what is the difference between non cooperation movement and civil disobedience movement. ये एक वीडियो मैंने बहुत पहले ही उसको, अ, मैंने पब्लिक किया है, मेरे चैनल में है। अगर कोई देखना चाहे तो मेरे चैनल के प्लेलिस्ट के स्टैंडर्ड 10 के ग्रुप में जाकर देख सकता है। मैंने उसमें आपके स्टैंड, आपके सब्जेक्ट से रिलेटेड बहुत सारे हिस्ट्री, सिविक, ज्योग्राफी, इकोनॉमिक्स से रिलेटेड बहुत सारे, अ, चैप्टर्स के वीडियोस दिए हैं, देख, दिए हैं। साथ ही साथ 6 7 8 9 10 का भी है, जिसको देखना हो जाकर मेरे प्लेलिस्ट में देख सकते हैं।
चलिए, टुवर्ड्स सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट में क्या होता है, Gandhi ji choose salt as a powerful symbol that could unite the nation. Gandhi ji को पता था कि नमक एक ऐसा चीज है सबको इस्तेमाल कर रहा है, लेकिन नमक के बारे में कोई जान नहीं रहा है। भाई जो नमक हमें आठ रुपया दस रुपया करके मिल रहा है, इसका दाम आठ दस रुपया क्यों होगा? क्योंकि ये नमक तो जिस पानी से बना है वो मेरे ही देश का है। अल्टीमेटली पहले क्या था, उस समय भी जो कपड़ा हम पहन रहे हैं वो मेरे ही देश के कॉटन से बना हुआ है, फिर भी हम इतना महंगा पहन रहे हैं। लोगों को ये बात समझ आया और इसके अगेंस्ट में लोगों ने रिवोल्ट करना स्टार्ट किया। तब सेकंड टॉपिक आ गया, भाई जो नमक हम लोग खा रहे हैं इसका भी तो दाम बहुत ज़्यादा है, क्यों? तो अल्टीमेटली गांधी जी ने लोगों को जागरूक किया और 12 मार्च से लेकर 6 अप्रैल तक 1930 में इन्होंने डांडी मार्च किया। याद रखिए, डांडी मार्च को ही हम लोग सॉल्ट सत्याग्रह भी कहते हैं, सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट भी कहते हैं, क्योंकि 1930 में ये चीज़ हुआ, और डांडी यात्रा भी कहते हैं। इसमें इन्होंने, विश्वास नहीं होगा, पैदल 390 किलोमीटर चले थे। साबरमती आश्रम से लेकर डांडी तक का यात्रा 390 किलोमीटर का है, और वहां जाकर इन्होंने इस नमक के कानून को तोड़ दिया। मैं जरा बता दूं नमक का कानून क्या था। बेसिकली नमक का कानून ऐसा था कि ब्रिटिशर्स के पास मोनोपोली ऑफ ट्रेड था कि भाई नमक को बनाने का अधिकार सिर्फ और सिर्फ ब्रिटिशर्स को है, इंडियंस को सिर्फ यही अधिकार है कि खरीद कर खाओ और ब्रिटिशर्स को मुनाफा पहुंचाओ, ये था कानून। तो ब्रिटिशर्स ने क्या किया, जो कानून नहीं मानेगा डंडे मारो, गोली मारो। तो गांधी जी बोले गोली ही खाएंगे, डंडे ही खाएंगे, लेकिन हाथ नहीं उठाएंगे। और अल्टीमेटली उन्होंने इस कानून को तोड़ने का फैसला लिया। A huge crowd joined the movement from Sabarmati Ashram to Dandi, and from all over the country people were breaking other laws, causing heavy loss to the company. ये गांधी जी ने पदयात्रा की, ये ब्रिटिशर्स को कोई फर्क नहीं पड़ा, कर लो। लेकिन जब गांधी जी ने सॉल्ट लॉ को तोड़ दिया तो पूरे भारत में लोगों ने क्या किया, ब्रिटिश सरकार को, ब्रिटिश सरकार के कानून को मानना बंद कर दिया और उन लोगों ने अपने अपने जगह पे लॉ तोड़ने शुरू किए। जैसे जंगल में घुसने के लिए टैक्स देना पड़ता था, बंद कर दिया। जंगल से कुछ लाना हो टैक्स देना पड़ता था, बंद कर दिया। भाई हम ब्रिटिश सरकार को नहीं मानते तो why we should pay any tax और revenue to the British government. लोगों ने इस तरीके से सविनय अवज्ञा आंदोलन का पालन किया। तो ब्रिटिशर्स का नींद कब खुला भाई, जब उनको करोड़ों का नुकसान हुआ, जो टैक्स रेवेन्यू आ रहा था मिलना बंद हो गया। तो अल्टीमेटली ब्रिटिश सरकार क्या करेगी, एक ही चीज करेगी। More than 60,000 volunteers from all over India were brutally treated and jailed. आपके बुक में ये कहीं नहीं लिखा हुआ है कि एक्चुअली उस समय क्या हुआ था।
लोगों को मारने के लिए ब्रिटिश सरकार ने परमिशन दिया था, वो घुटने के जॉइंट पे मारना है और कान के ऊपर सिर के जॉइंट पे मारना है। ये लिखित आदेश दिया था कि ऐसे मारो ताकि वो दोबारा खड़ा नहीं हो पाए, डंडे से मारना है। तो ये था उनका ट्रीटमेंट। अल्टीमेटली क्या हुआ, ऐसा सिचुएशन हो गया कि बड़े-बड़े जितने भी नेता थे, गांधी जी खुद जेल में थे, उनको खुद नज़रबंद कर दिया गया था, उनके आने जाने पर रोक लगा दी गई थी। तो लेकिन उससे क्या फ़र्क पड़ता है, पूरे भारत में लोग, छोटे-मोटे गांव हो चाहे जंगल हो, लोगों ने कानून को तोड़ना शुरू कर दिया था। और अल्टीमेटली ब्रिटिशर्स के, अ, ग्रुप में जो पुलिसमैन थे, गांधी जी का आह्वान थोड़ा सा अलग था। नॉन कॉपरेशन मूवमेंट में गांधी जी ने कहा कि नौकरी छोड़ दो, लोगों ने नौकरी छोड़ दिया। लेकिन सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट में गांधी जी ने कहा था नौकरी किसी को नहीं छोड़ना है, लेकिन जो भी सत्याग्रही है, जो भी आंदोलन में भाग ले रहे हैं, उनके साथ तुम खराब व्यवहार, तुम उनको मारोगे नहीं, तुम उनके साथ कुछ नहीं करोगे, तुम ब्रिटिश सरकार के प्रति लॉयल्टी नहीं दिखाओगे, तुम लॉयल्टी दिखाओगे भारत देश के प्रति, नौकरी उन्हीं का करना है। तो ये थोड़ा सा रणनीति सरकार ने बदला था, ए सॉरी गांधी जी ने बदला था। नॉन कॉपरेशन मूवमेंट और सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट में बहुत सारे फ़र्क है, तो ये उनमें से एक फ़र्क था। तो अल्टीमेटली लोगों, लोगों ने कानून तोड़ना शुरू किया, तो कानून तोड़ने के चक्कर में ब्रिटिश सरकार का जब करोड़ों का नुकसान हुआ, तब लोगों को पीटना चालू की, मारना चालू की, इल ट्रीटमेंट चालू की, तब जो हालत बहुत ख़राब हो गया। तो अल्टीमेटली गांधी जी ने इस आंदोलन को भी डिसाइड किया कि बंद करना है, और अल्टीमेटली वो गांधी इरविन पैक्ट के लिए तैयार हुए थे। ये लॉर्ड इरविन आए थे गांधी जी को मनाने के लिए। किस लिए मनाने आए थे? ये 31 में आए थे कि भाई, अ, गांधी जी मान जाइए, अ, मान जाने के बाद आप, आपको मानना होगा, आप मान जाइए और second, sorry first round table conference के लिए आ जाइए। फर्स्ट राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस के लिए गांधी जी को मनाने के लिए आए थे, गांधी जी गए नहीं थे। सेकंड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस के लिए मनाने के लिए आए और इतने सारे लोगों को जेल में ठूस के रख दिया गया। तो गांधी जी ने भी अपने ओर से बहुत सारे डिमांड्स रखे, तब जाकर, और खासकर एक डिमांड ये था कि जितने भी पॉलिटिकल प्रिजनर्स हैं उन सबको जेल से रिहा कीजिए, उनके साथ दुर्व्यवहार बंद कीजिए। तब जाकर वो माने। तो गांधी जी को भी बोला गया कि ठीक है आप ये, अ, अ, मोमेंट को बंद कर दीजिए, तो ये लोग भी मान गए। और अल्टीमेटली गांधी जी गांधी इरविन पैक्ट के साथ, अ, मतलब इस आंदोलन को बंद करवा दिया। याद रखिएगा, non cooperation movement Chauri Chaura incident के बाद बंद हुआ और civil disobedience movement Gandhi Irwin pact के साथ बंद हुआ। चलिए आगे बढ़ते हैं इसी टॉपिक में। गांधी जी रिकॉग्नाइज हरिजन्स। इस समय गांधी जी ने इसके पहले मुस्लिम्स लोगों को इकट्ठा किया। अब गांधी जी देखिए कि भारत के समाज में रहने वाले एक ऐसा ग्रुप है जिसके साथ अछूत और भेदभाव किया जाता है।
तो अल्टीमेटली गांधी जी ने उनको हरिजन का नाम दिया and they should be put forward and be a part of the movement. Gandhi ji ने कहा कि जब भारत देश का आंदोलन है तो भारत के हर ग्रुप के लोगों को इसके साथ जुड़ना होगा। जिस ग्रुप को लोग अपने दिमाग के गंदगी के चलते अछूत मानते हैं, इनके साथ मिलना नहीं पसंद करते हैं, गांधी जी ने उनको अपने साथ मिलाया, अपने साथ रखा, उनके साथ बहुत सारे आंदोलन किए, उनके कंधे से कंधा मिलाकर चलाया और लोगों को ये यकीन दिलाया कि कोई छोटा बड़ा नहीं होता है। और गांधी जी ने उनको एक नाम दिया, तब गांधी जी ने ये हरिजन नाम दिया कि son of God. Gandhi ji called untouchables as Harijan, the children of God, and assembled them. उनको इकट्ठा किया, उनके साथ रहे, उनके साथ खाया, उनके साथ बहुत सारे माने नालियों को भी साफ किया ताकि लोगों को लगे कि नहीं, ये सब काम किसी छोटे बड़े के लिए नहीं है, ये सब काम हमारा है। और कोई भी इंसान अपने जन्मजात छोटा बड़ा बिल्कुल नहीं होता है। डॉक्टर बी आर अंबेडकर, इनका भी एक बहुत बड़ा रोल था, ये भी बहुत संघर्ष करके इस जगह तक पहुंचे थे। Who organise the Dalits into a depressed class association. इन्होंने एक एसोसिएशन बनाया था, डिप्रेस्ड क्लास एसोसिएशन 1930। इनका क्लैश हो गया महात्मा गांधी के साथ, थोड़ा सा विचारों में दोनों के साथ मतलब विचारों का मेल नहीं बैठा। एंड इन्होंने सेकेंड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस में डिमांड किया कि भाई हमें सेपरेट इलेक्टोरेट चाहिए दलित के लिए। तो ये चीज़ गांधी जी को बिल्कुल पसंद नहीं था, क्योंकि इससे भी क्या होता, भीड़ बढ़ जाता, और गांधी जी यही बंटवारा नहीं चाहते थे। ऑलरेडी भीड़ हिंदू मुस्लिम के नाम पे बटा हुआ है, अब फिर दलितों के नाम पे बटेगा तो, तो भीड़ और छोटा हो जाएगा। इससे क्या होगा, आज़ादी का लड़ाई छोटा हो जाएगा, कमज़ोर पड़ जाएगा। तो अल्टीमेटली लेकिन जो पूना पैक्ट हुआ सितंबर 1932 का, इस दौरान क्या हुआ, gave the depressed class later known as schedule caste, depressed class को शेड्यूल कास्ट के नाम से बाद में रिकॉग्नाइज किया गया, और यहाँ पर इनके लिए रिजर्व सीट हो गया प्रोविंशियल में भी और सेंट्रल लेजिस्लेटिव काउंसिल में भी। ब्रिटिश फिर अपने मंसूबे में कामयाब हो गए कि फूट डालो और शासन करो, बांटो और शासन करो। चलिए यहाँ तक था ये इस वक्त का कंडीशन। चलिए नेक्स्ट में आते हैं, अब है सेंस ऑफ कलेक्टिव बिलोंगिंग्स। ये लास्ट टॉपिक है। सेंस ऑफ कलेक्टिव बिलोंगिंग्स का मतलब है कि किस प्रकार से लोग इकट्ठे होने शुरू हुए, ये सेंस, ये भावना कहाँ से आई। तो nationalist movement spreads when people belonging to different regions and communities begin to develop a sense of collective belongings.
इसके बाद क्या हुआ, द आइडिया ऑफ नेशन, ये जो राष्ट्रीय की भावना is most often symbolised in figure और इमेज। ये राष्ट्रीय की भावना को फिगर और इमेज में इस तरीके से भारत माता को देवी के रूप में दिखाया गया। ये बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय थे, इन्होंने दिखाया फर्स्ट टाइम। तो क्या इन 1970, और इन्होंने ही वंदे मातरम को लिखा है। याद रखिएगा, वंदे मातरम लिखने वाले बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय हैं और जनगण मन लिखने वाले रविन्द्रनाथ टैगोर हैं। जनगण मन हमारा राष्ट्रीय गीत है। चलिए नेक्स्ट है, आ, साथ ही साथ कैसे भावना को बढ़ा ये देखेंगे हम लोग। यहाँ पर बहुत सारे कवि थे, इन लोगों का बहुत बड़ा रोल था। बंकिम चंद्र जी का भारत माता का रूप देना, वंदे मातरम का गीत, तो ये लोगों के मुंह में घुस गया और लोगों के दिमाग में भी घुसा। और जब भी ये गीत गुनगुनाते थे एक जोश होता था और लोग यही वंदे मातरम का नारा लगाते हुए मरने के लिए भी तैयार हो जाते थे, क्योंकि ये वर्ड ही ऐसा है, लोगों के खून में जोश डाल देता है। इंडियन फोक सॉन्ग, साथ ही साथ जो लोकगीत होता है एंड द नाटक्स, ये जो नुक्कड़ नाटक टाइप का होता है, उस समय भी ये लोगों में बहुत ज़्यादा जागरूकता फैलाता था। Played an important role in strengthen the feelings, ये लोगों के भावनाओं को मजबूत करने के लिए फोक सॉन्ग और नाटक्स ने बहुत बड़ा रोल किया। In Bengal Rabindranath Tagore and in Madras Natasha Shastri, Natasha Shastri, इन लोगों ने कलेक्शन ऑफ फोक टेल्स लिखा एंड सॉन्ग्स लिखा, which led the movement for folk revival. लोग इससे बहुत ज़्यादा जुड़े। अल्टीमेटली लोग गांव देहात के चीज़ों से जुड़े हैं, तो ये फोक तो लोकगीत है, गांव देहात के चीज़ों से ही जुड़ा हुआ है। और लोग वहाँ से इंस्पिरेशन लेने लगे कि भाई वाकई में अब जो गांव देहात के दूर दराज के लोग थे, जिनको शहरीकरण से बहुत दूर थे, उनको उतना मतलब नहीं था, लेकिन इनको समझ में आने लगा कि भाई अल्टीमेटली हमारे ऊपर ब्रिटिश राज कर रहे हैं, हम लोग को इनको राज करने नहीं देना है, हमारा देश है, हमारे लोग होने चाहिए, हम मतलब सरकार हमारी होनी चाहिए। तो इससे क्या होगा, हमारे ऊपर अत्याचार और जो जुल्म कर रहे हैं वो नहीं होगा, अन्याय नहीं होगा। यही सबक वो लोग हमें सिखा गए। During the Swadeshi movement a tri colour flag was designed in Bengal. याद रखिएगा, ये क्वेश्चन पूछा गया है, सबसे पहला फ्लैग कहाँ बना था, तो वो ट्राई कलर फ्लैग बंगाल में ही बना था। इट हैड 8 लोटस, उसमें 8 कमल थे, फॉर 8 प्रोविंसेस आठ रजवाड़ों के लिए आठ लोटस थे and a crescent moon for Hindu and Muslim, इसके लिए भी बना था। देखिए मैं आपको दिखाता हूँ, ये रहा हम लोग का फर्स्ट जो फ्लैग था, इस तरीके से ट्राई कलर था, आठ कमल थे और ये चांद और सूरज हिंदू और मुस्लिम का प्रतीक था, ताकि लोग देखें, लोग समझे और लोगों में जा, भावना जागे। बेसिकली ये सारी चीज़ें क्या है, ये लोगों के भावना को दर्शाती है और लोग जब भावना में आते हैं तब इकट्ठे होते हैं, तब ये जात पात हिंदू मुस्लिम कुछ नहीं दिखता, सिर्फ एक ही चीज़ दिखता है कि भारतीय होने की भावना। और यही भावना तो गांधी जी जगाना चाहते थे, यही भावना तो सुभाष चंद्र बोस जगाना चाहते थे। यही भावना सिर्फ यही दो नहीं, जितने भी बड़े लोग थे, जितने भी क्रांतिकारी लोग थे, जो भी देश के प्रति सोचते थे, वो लोग यही भावना जगाना चाहते थे सबके दिलों में। तो means of creating a feeling of nationalism, राष्ट्र के प्रति भावना को ही क्रिएट करना इनका मुख्य मकसद था, was through reinterpretation of history, यही बात कहा गया। The nationalist writer urged the readers to take pride in India's great achievement. साथ ही साथ उन लोगों ने ये वचन लिया था, प्राइड लिया था कि इंडिया के ग्रेट अचीवमेंट्स जितने भी हैं उनको बताएंगे, जो पास्ट में हुए हैं, जो स्ट्रगल्स हुए हैं, जिसने चेंज किया है miserable condition of life under British rule. इन लोगों ने भारत देश के इतिहास को, लोकल इतिहास को उठाना शुरू किया और लोगों में यह जागरूकता फैलाया कि जो बीते समय में जितने स्ट्रगल्स हुए हैं, जब वो लोग स्ट्रगल करके इस अवस्था में आ सकते हैं तो हम लोग क्यों नहीं। अल्टीमेटली भारत माँ को एक इमेज के रूप में दिखाने का श्रेय बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय जी को जाता है। ये जो फिगर है, पहले नेशनल फ्लैग इस रूप में बना था, फिर नेशनल फ्लैग इस रूप में बना, फिर इस रूप में बना, फिर इस रूप में बना, फिर उस रूप में बना, अल्टीमेटली इस रूप तक आया। तो ये नेशनल, हमारे राष्ट्रीय ध्वज का सफ़र है जो यहाँ से यहाँ तक आया। आज भी हम लोग इसी चीज़ को फॉलो करते हैं। चलिए आज का ये वीडियो समाप्त हो गया। आई होप आप लोग को ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया हो तो मेरे वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर कीजिएगा और मुझे कमेंट ज़रूर कीजिएगा, इससे मेरा हिम्मत बढ़ेगा। फिर से मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ जो आपके सिलेबस और सब्जेक्ट को पूरी तरीके से कंप्लीट करने की कोशिश करेगा। इतना कीमती समय दिया आप लोगों ने, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।